अब यहाँ पे गाइस हमारा क्या हो चुका है, स्ट्रिंग बन चुका है और कंस्ट्रक्टर में पास करवा दिया। अब क्या एक गेटर मेथड और बना लेते हैं। यहाँ पे क्या होगा, पब्लिक मेथड ही होगा जो हमारा गेटर मेथड होगा, और किस टाइप का होगा, लॉन्ग टाइप का होगा, क्योंकि सब हमारी क्या जा रही है, लॉन्ग की ही लोकेशन जाएगी गाइस। और यहाँ पे क्या कर लेंगे हम, गेट का एक बना देंगे टाइम इन मिली सेकेंड को गाइस यहाँ पे हम कर देंगे time in milli seconds and यहाँ पे इसको हमने क्रिएट कर दिया हमारा गेटर मेथड गाइस। और यहाँ पे रिटर्न क्या करवा देंगे हम, टाइम इन मिली सेकेंड्स गाइस। अब गाइस क्या हुआ, अब यहाँ पे हमारा पहले क्या था, खाली डेट हो रहा था, राइट। लेकिन जैसे मैंने यहाँ पे ये वाला कंस्ट्रक्टर पास करवाया, ये क्या कर रहा है, सिंपल डेट फॉर्मेटर है। Date formatter in the sense, एक तो ये डेट को फॉर्मेट करेगा और टाइम फॉर्मेट करेगा। तो गाइस ये दो आउटपुट दे रहा है एक की जगह, जबकि हमारा यहाँ पे पहले जो डेट था कंस्ट्रक्टर में, यहाँ पे जो हमारी डेट थी वो पहले क्या दे रहा था, खाली डेट दे रहा था। अब गाइस क्या है, डेट भी है एंड टाइम भी है। तो जो हमारा लिस्ट व्यू है उसमें तो हमने एक के लिए दे रखा है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे अर्थक्वेक लिस्ट आइटम में, यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ हमने डेट दे रखी है 8.9 मैग्नीट्यूड, लोकेशन एंड क्या दे रखा है, डेट। अब क्या है, टाइम भी है, तो टाइम के लिए एक सेपरेट हमें क्या चाहिए, टेक्स्ट व्यू चाहिए गाइस। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, एक टेक्स्ट व्यू ऐड कर दूंगा, किसके लिए, टाइम के लिए गाइस। तो गाइस यहाँ पे क्या कर लेंगे हम, एक टेक्स्ट व्यू आ गया हमारा, एक्स्ट्रा ऐड हो गया एंड यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया टेक्स्ट व्यू गाइस। इसकी विड्थ क्या दे देंगे हम, 0 dp दे देंगे एंड हाइट क्या देनी है हमें, मैच पेरेंट देनी है गाइस, जैसे ऊपर गिवन है बिल्कुल वैसे ही दे देना है। एंड यहाँ पे गाइस आईडी दे देंगे हम इसकी, ताकि हम इसे कॉल करा सकें। एंड यहाँ पे 0 की जगह ओ दब गया गाइस मुझसे। इसके बाद एक यहाँ पे क्लोजिंग टैग लगा दिया गाइस हमने यहाँ पे इसका। और मुझे क्या देना है, इसका Layout का वेट देना है गाइस, क्या 1। तो यहाँ पे हमारी कौन कौन सी हो गई, आईडी हो गई, वेट हो गया, हाइट हो गई, स्टैंड होल्डिंग जो हमारा टेक्स्ट है वो भी दे देना है टूल्स पे, ताकि हमें दिख, दिखता रहे जो हमारा प्लेस होल्डर टेक्स्ट है, ताकि वो कैसा दिख रहा है गाइस। तो मैं यहाँ पे क्या क्या दे देता हूँ गाइस, टाइम दे देता हूँ 3 PM। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं गाइस, यहाँ पे एक और टेक्स्ट व्यू ऐड हो गया है हमारे लिस्ट व्यू में, जो क्या दे रहा है, टाइम दे रहा है गाइस। तो ये गाइस बस प्लेस होल्डर टेक्स्ट है, जब ओरिजिनल यहाँ पे टेक्स्ट आएगा ये हट जाएगा यहाँ से, राइट। अब गाइस हमारा ये तो पूरा हो चुका है। अब हमें क्या चाहिए, जो हमारा गेट व्यू वाली चीज थी, जो हमारा गेटर मेथड था गेट व्यू, जहाँ से हमें व्यूज मिल रहे थे, उसमें हमें टेक्स्ट व्यू भी ऐड करना है और अपने डेट वाले फॉर्मेट को भी चेंज करना है गाइस। और वो किसमें है गाइस, हमारा अर्थक्वेक अडेप्टर में है। तो इसमें दो चीजें, दो तीन चीजें हमें चेंज करनी है गाइस, वो देख लेते हैं कि क्या क्या हमें चेंज करना है इसमें। तो गाइस पहले तो हम किसको डेट में चेंज कर लेते हैं। मैंने आपको क्या बताया, इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। मैं यहाँ पे पहले एक कमेंट ऐड कर देता हूँ ताकि किसी को कंफ्यूजन ना हो कि यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है। तो ये बेसिकली हम पहले किस में कर रहे हैं, इसे स्ट्रिंग में कर रहे हैं ताकि इसका हमें क्या कोड ऑब्जेक्ट मिल जाए, इसका ऑब्जेक्ट में क्रिएट कर दें इसे। तो मैं यहाँ पे इसका गाइस एक वेरिएबल बना देता हूँ फॉर्मेटेड, डेट के नाम से, और यहाँ पे क्या ऐड कर दूंगा गाइस, फॉर्मेट डेट, क्योंकि हमें क्या करनी थी, फॉर्मेट करनी थी किसको, डेट को। और यहाँ पे क्या पास करवा दूंगा, डेट का ऑब्जेक्ट। यहाँ पे गाइस यहाँ पे फॉर्मेट डेट में क्या आ रहा है, एरर आ रही है, इसको अभी हम सही करेंगे। और गाइस यहाँ पे हमारा जो डेट व्यू है वो इस वक्त किस पे सेट है, गेट डेट पे सेट है, गेटर मेथड पे, जो अब हमें नहीं चाहिए। अब हमें क्या चाहिए, फॉर्मेटेड डेट चाहिए। तो जो हमारा यहाँ पे मैंने क्या बनाया, फॉर्मेटेड डेट, बेसिकली मैंने इसको क्या कर दिया, इसको यहाँ पे सिंपल कॉल करवा लिया है गाइस। यहाँ पे एक कमेंट भी ऐड कर देता हूँ गाइस ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो। क्या करा रहा है, हमारा टेक्स्ट व्यू दिखा रहा है गाइस ये, राइट, ये चेंज करवा रहा है एंड ये उसे दिखा रहा है गाइस। अब क्या करना है गाइस, मैंने इसके डेट को तो चेंज कर दिया है, अब मुझे किसके लिए करना है, जो हमारा टाइम है गाइस उसके लिए मुझे थोड़े से चेंजेस ऐड करना पड़ेगा, नई फील्ड, ताकि वो इसे वर्क कर, अडेप्टर उसे भी अपने कंस्ट्रक्टर के थ्रू गेट व्यू के थ्रू दिखा सके गाइस। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, एक और टेक्स्ट व्यू ऐड कर दिया, और ये क्या है, टाइम व्यू है। तो मैंने सिंपल इसका क्या नेम दे, नेमिंग कर दिया है, टाइम व्यू गाइस। और मैंने यहाँ पे कास्टिंग कर दी गाइस इसकी। हमने क्या लिस्ट आइटम व्यू से फाइंड करना है, find by view by ID दे दी है, इसे फाइंड कर दिया और डॉट आईडी एंड क्या है हमारा गाइस, मैंने क्या दिया था इसको आईडी टाइम दी थी, राइट। तो यहाँ पे गाइस टाइम हमारा हो गया सेट। अब हमें गाइस क्या करना है, टाइम फॉर्मेट करना है, तो उसके लिए एक और वो कर देंगे। यहाँ पे मैंने कमेंट ऐड कर दिया गाइस, क्या करना है, अब टाइम को फॉर्मेट कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे एक और मैंने स्ट्रिंग वैल्यू दे दी, इसकी भी क्या ले लिया, फॉर्मेटेड टाइम, राइट। जैसे हमारी फॉर्मेटेड डेट थी, अब क्या हो गई, फॉर्मेटेड टाइम हो गया है गाइस। तो यहाँ पे मैंने कर दिया फॉर्मेट टाइम, यानी यहाँ पे मैंने डेटा ऑब्जेक्ट दे दिया है इसमें गाइस। और अब क्या करवाना है गाइस, हमें व्यू करवाना है, जैसे हमने और चीज़ें व्यू करवाई हैं, तो यहाँ पे क्या करवा देंगे, सिंपल टाइम व्यू करवा देंगे, डॉट सेट टेक्स्ट हो जाएगा गाइस हमारा। एंड हमें सेट टेक्स्ट क्या होना है, फॉर्मेटेड टाइम होना है, राइट। तो मैंने यहाँ पे फॉर्मेटेड टाइम दे दिया और यहाँ पे ये हो गया गाइस। अब गाइस मेरी यहाँ पे एरर क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ पे मैंने कॉल तो कर लिया है, जो फॉर्मेटेड ये स्ट्रिंग टाइप का फॉर्मेटेड डेटा डेट आ गई और फॉर्मेटेड क्या आ गया, टाइम आ गया। बट मैंने यहाँ पे क्या करना है, दो हेल्पर मेथड बनाने हैं। यहाँ पे क्या कर रहा हूँ मैं, मेथड कॉल कर रहा हूँ, राइट। तो यहाँ पे हमने डेट ऑब्जेक्ट पास करा दिया। तो इसमें हमें क्या बनाना है, दो हेल्पर मेथड और बनाने हैं ताकि हमारी क्या है, ये वाले जो फॉर्मेट है वो सही से वर्क करे। तो सिंपल मैं इस वाले कर्ली ब्रेसेस के बाहर ये वाला जो रिटर्न लिस्ट व्यू हमने क्या करा है, डिक्लेयर रिटर्न करिए, इसके बाहर क्या बना लेंगे, दो हेल्पर मेथड बना लूंगा मैं। एक कौन सा बनाऊंगा, फॉर्मेट डेट का, और एक किसका बनाऊंगा, फॉर्मेट टाइम का। और दोनों में क्या हमें डेट ऑब्जेक्ट पास करवाना है गाइस, क्योंकि गाइस हमें यहीं पे यूज करना है बस। तो मैं सिंपल क्या कर लूंगा, प्राइवेट टाइप का वो बना लूंगा, और क्या है स्ट्रिंग टाइप का, और यहाँ पे हम दे देंगे फॉर्मेट डेट। पहले डेट के ऊपर बना लेते हैं गाइस, डिफाइन कर देता हूँ इसे, किस टाइप का बनाना है, मुझे डेट टाइप का बनाना है, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक यूटिल फाइल ऐड हो जाएगी।
जो क्या हो जाएगी, इंपोर्ट हो जाएगी गाइस। अगर हम यहाँ पे कहाँ जाएं, ऊपर जाएं, तो आप देख सकते हो एक जो मेरी इंपोर्ट है वो ऐड हो गया है डेट टाइप का। और यहाँ पे क्या है हमारा, कौन सा ऑब्जेक्ट डिफाइन करना था हमें, डेट ऑब्जेक्ट। अब क्या करेंगे गाइस, इसकी हम डेफिनेशन लिख देंगे कि हमें क्या काम करवाना है इससे। तो गाइस हम ऑलरेडी ये देख चुके थे, मैंने आपको बताया था कि सिंपल डेट फॉर्मेटर हम यूज करेंगे। पहले क्या ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे उसका और फिर उसे क्या करेंगे, फॉर्मेट कर देंगे। तो हमने ऑब्जेक्ट ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। अब क्या सिंपल उसका सिंपल फॉर्मेट ऐड करके उसे फॉर्मेट दे देंगे गाइस। तो देख लेते हैं वो कैसे होगा। यहाँ पे मैं क्या ऐड करूंगा गाइस, सिंपल डेट फॉर्मेटर। तो ये आप यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस दो ऑप्शन आ रहे हैं मेरे पास। मैं फर्स्ट वाला सिलेक्ट कर लिया सिंपल सिंपल डेट फॉर्मेट, और यहाँ पे सिंपल डेट फॉर्मेट में क्या हमारा हो रहा है, डेट फॉर्मेट हो रहा है। और मैंने यहाँ पे सिंपल क्या कर लिया, इसका न्यू इंस्टेंस बना लिया गाइस। और यहाँ पे डेट फॉर्मेट के अंदर मैंने क्या पास कर दिया है, यहाँ पे गाइस हम कर देंगे पैटर्न पास जो हमें चाहिए। मैं triple L double D comma Y Y Y, and यहाँ पे ये वाला फॉर्मेट मुझे चाहिए है गाइस। जो मेरा डेट फॉर्मेट है वो यहाँ से चेंज हो जाएगा। यहाँ पे तो गाइस हमारा हो गया जो डेट फॉर्मेट है वो स्टोर हो गया। इस वाले डेट जो वेरिएबल है डेट फॉर्मेट, इसमें क्या स्टोर हो गया, जो हमारा फॉर्मेट था ये वाला, राइट। अब हम क्या कर देंगे गाइस, रिटर्न कर देंगे इसे, किसको, डेट फॉर्मेट को, क्या करके, फॉर्मेट करके। और इसके अंदर क्या आर्ग्यूमेंट पास करवाएंगे गाइस हम, डेट ऑब्जेक्ट। जो दूसरा हेल्पर मेथड है गाइस हम उसके क्या कर लेंगे, खाली सिंपल कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पे मैं इसे क्या कर सकता हूँ, पेस्ट कर सकता हूँ गाइस। अब हम यहाँ पे क्या फॉर्मेट कर रहे थे, डेटा फॉर्मेट कर रहे थे। अब क्या फॉर्मेट करेंगे हम, टाइम फॉर्मेट करेंगे। और हमें क्या चेंज करना है गाइस, यहाँ पे, यहाँ पे डेट फॉर्मेट है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, टाइम फॉर्मेट हो जाएगा अब। और अभी हमने पैटर्न किस चीज का दिया था, यहाँ पे जो डेट थी उसका फॉर्मेट था। अब हमें किसका फॉर्मेट देना है गाइस, जो हमारे आवर्स होंगे, राइट, उसका फॉर्मेट देना है। तो यहाँ पे हम फॉर्मेट क्या दे देंगे, ऐसे फॉर्मेट दे देंगे। और गाइस जिसको ये फॉर्मेट समझ में आना है, जो मैंने डॉक्यूमेंटेशन दिखाई दी, आप उसमें जाके ऑनलाइन सर्च करके उसमें ये सारे फॉर्मेट देख सकते हो आराम से। और यहाँ पे एक चेंज और कर देंगे गाइस, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा टाइम फॉर्मेट। और यहाँ पे फॉर्मेट क्या कर दिया मैंने, डेट डेट ऑब्जेक्ट। अभी गाइस हमारा क्या दो डेट ऑब्जेक्ट में क्या आ रही हैं, दो एरर्स आ रही हैं। तो बेसिकली क्यों आ रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे जो गेटर मेथड बनाया है वो अभी तक हमने कॉल नहीं करा है। तो उसमें हमने जो ऑब्जेक्ट पास करवाना था गाइस, मैंने आपको एग्जांपल में क्या समझाया था, एक बार तो ऑब्जेक्ट बनेगा वो पास होगा किससे, कंस्ट्रक्टर में। कंस्ट्रक्टर के थ्रू क्या बनेगा, उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा, इंस्टेंस बनेगा ऑब्जेक्ट का, और उसके बाद फॉर्मेट होगा। तो गाइज हमने ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर लिया था, उसे अभी कॉल नहीं करा है, और हमने क्या बना लिया, उसका जो फॉर्मेट था जो हमने इस, उसे कन्वर्ट करना था। एग्जाम्पल में मैंने आपको दो लाइन ऑफ कोड सिखाई थी, एक में उसका इंस्टेंस बनाया था कंस्ट्रक्टर में बुला के डेट में, और एक में उसको गाइज हमने फॉर्मेट किया था। तो डेट वाला फॉर्मेट अभी मैंने ऐड नहीं करा है, डेट वाला जो ऊपर वाला कोड था, जो नीचे वाला फॉर्मेट वाला कोड था वो हमने ऐड कर दिया है। अब क्या कर देते हैं, अपना जो वहाँ डेटा डेट ऑब्जेक्ट वाला वो था वो भी कॉल करवा लेते हैं उसे, और तब ये एरर्स हमारी क्या हो जाएंगी गाइस, सॉल्व हो जाएंगी। तो यहाँ पे गाइस आप इसे डेट के ही ऊपर बना लेना, लोकेशन के नीचे एंड डेट व्यू के ऊपर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा डेट हो जाएगा, और यहाँ पे हमारे डेट पे क्या बना देंगे हम, एक डेट ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेंगे, राइट। तो यही वाला डेट ऑब्जेक्ट मैंने गाइस कॉल करा है यहाँ पे, मैंने पहले इसलिए वो वाला इसलिए करा गाइस ताकि आपको एक थोड़ी सी क्या लॉजिक समझ में आए कि कैसे डेटा पहले कन्वर्ट हुआ किसमें, लिस्ट व्यू में जाके, और उसे कंस्ट्रक्टर के थ्रू हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट, क्योंकि गाइस जो मैंने आपको एग्जांपल दिया तो उसमें थोड़ा सा डिफरेंस था इससे, क्योंकि इसमें हम किसमें लिस्ट व्यू में कॉल करवा रहे हैं तो थोड़ा सा क्या है डिफरेंस है। और यहाँ पे हम क्या करवा देंगे इसका, यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ पे हम इसके कंस्ट्रक्टर में कॉल करवा के इसका क्या क्रिएट कर देंगे, ऑब्जेक्ट बना देंगे इसे गाइस।